दोस्तों, हर साल प्राकृतिक आपदा के चलते भारत में किसानों को काफ़ी नुकसान उठाना पड़ता है। बाढ़, आंधी, ओले और तेज़ बारिश से उनकी फसल खराब हो जाती है। उन्हें ऐसे संकट से राहत देने के लिए केंद्र सरकार ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की शुरुआत की है। इसके तहत किसानों को खरीफ की फसल के लिए टू परसेंट प्रीमियम और रबी की फसल के लिए वन पॉइंट फाइव प्रीमियम का भुगतान करना पड़ता है। पहले हम सिर्फ नॉन लोनी फार्मर का बीमा कर सकते थे, लेकिन अब हम CSC केंद्र पर लोनी फार्मर का भी इंश्योरेंस कर सकेंगे। तो आज की वीडियो में हम फसल बीमा योजना के एप्लीकेशन के प्रोसेस और उसके प्रीमियम के कैलकुलेशन के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों, इसके आवेदन से पहले हमें इसके ज़रूरी जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उन्हें कलेक्ट करना ज़रूरी होता है। तो इसके लिए सबसे पहले हम देखते हैं कि कौन से डॉक्यूमेंट ज़रूरी हैं। सबसे पहले हमें ये डॉक्यूमेंट की लिस्ट कंप्लीट करनी होती है, जैसे कि आधार कार्ड, दूसरा है भूमि अधिकार दस्तावेज यानी कि खसरा, तीसरा बैंक पासबुक जिसमें फार्मर का नेम और उसके बैंक अकाउंट की डिटेल हो, एफिडेविट या बोनी का प्रमाण पत्र, साथ ही फार्मर का एक करेक्ट मोबाइल नंबर जिस पर गवर्नमेंट या इंश्योरेंस कंपनी किसी भी प्रकार की इंफॉर्मेशन भेज सके या कॉल कर सके। आगे बढ़ने से पहले हम कुछ इन दस्तावेजों को एक बार इनका स्क्रीनशॉट भी देख लेते हैं। दोस्तों, ये है उत्तर प्रदेश का भू अभिलेख या खाता विवरण, जिस पर फार्मर का नेम पिता के नाम के साथ खाता संख्या, खसरा संख्या व एरिया दिया होता है। ये है किसान के बैंक पासबुक का फर्स्ट पेज, जिस पर फार्मर का नेम, उसका अकाउंट नंबर, साथ ही उसका आईएफएससी कोड लिखा होता है। ये है फार्मर द्वारा स्वघोषित शपथ पत्र या एफिडेविट, साथ में राजस्व के अधिकारी द्वारा घोषित या सत्यापित बोनी का प्रमाण पत्र भी हम अटैच कर सकते हैं। अब हम कुछ स्क्रीनशॉट्स के माध्यम से Digi Seva पोर्टल पर इसकी अप्लाई करने की स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस को देखेंगे। तो सबसे पहले हम अपनी CSC आईडी और उसका पासवर्ड को दर्ज करके अपना Digi Seva पोर्टल पर लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन होने के बाद हमें गवर्नमेंट आइकन पर क्लिक करना है और सर्च ऑप्शन में फसल टाइप करना है। हम इसे डायरेक्टली भी फसल टाइप करके ओपन कर सकते हैं। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना पर हमें क्लिक करना होगा। इसके बाद आपको CSC कनेक्ट का ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो ये आपको प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना वाले पोर्टल पे ले जाएगा। यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट करना है और PMFBY के साथ अपनी फसल का सीजन रबी या खरीफ जो भी है उसे सेलेक्ट करके सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट करने के बाद आप नेक्स्ट पेज पे जाते हैं तो यहाँ आपको कई सारे टाइटल्स दिखेंगे, जैसे application form, paid application, unpaid application, reverted application, approved application and rejected application. एक पूरी तरह से फ्रेश एप्लीकेशन के लिए हमें एप्लीकेशन फॉर्म पर क्लिक करना होगा।
इसके बाद हमें सबसे पहले फार्मर का बैंक अकाउंट डिटेल फिल करनी है। यदि हमारे पास पहले से आईएफएससी कोड अवेलेबल है तो उसे फिल करके हम वेरीफाई करेंगे, अदरवाइज़ हम इसे मैनुअली फिल कर लेंगे। हम सभी वीएलई भाइयों को यहाँ ध्यान देना है कि हम जो भी अकाउंट नंबर फिल कर रहे हैं वो करेक्ट हो, क्योंकि इन फ्यूचर जो भी अगर उनका क्लेम होता है तो सही अकाउंट में सेटल हो सके। इसके बाद हमें फार्मर की पर्सनल डिटेल जैसे कि बैंक पासबुक के अनुसार फार्मर का नेम और आधार के अनुसार फार्मर का नेम फिल करना है, उनके फादर या रिलेटिव का नाम, mobile number, age, gender, caste या कैटेगरी, साथ में फार्मर किस कैटेगरी के हैं, ओनर है या लैंड लीज पर है तो उसकी डिटेल, फार्मर का टाइप और उनका एड्रेस यहाँ फिल करना है। रेसिडेंशियल एड्रेस में हमें किसान का आवासीय पता दर्ज करना है जहाँ पर वो रह रहा है, ना कि उस एड्रेस को फिल करना है जहाँ पर एग्रीकल्चर लैंड स्थित है। इसके बाद हमें जिस फसल का, जिस एग्रीकल्चर का इंश्योरेंस करना है उसकी डिटेल फिल करनी होगी। सबसे पहले हमें ड्रॉप डाउन मेनू में से उस विलेज को सेलेक्ट करना है जहां पर वो एग्रीकल्चर लैंड स्थित है। उसके बाद हमें क्रॉप का जो है डिटेल, उसकी बुआई की तारीख, उसके सर्वे नंबर, फसल की क्षेत्र, खसरा नंबर, सारी डिटेल हमें अलग-अलग फिल करनी है। एग्रीकल्चर डिटेल के बाद हमें फार्मर के कुछ डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं। तो हमें जो भी डॉक्यूमेंट हम अपलोड कर रहे हैं वो क्लियर होने चाहिए, स्पष्ट और पठनीय होने चाहिए ताकि रिजेक्शन के चांस ना हो। सबसे पहले हमें बैंक पासबुक का जो फर्स्ट पेज होता है जिसमें अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड होता है, वो हमें अपलोड करना होता है। उसके बाद लैंड रिकॉर्ड को अपलोड करना होता है। फार्मर का पासबुक और उसका लैंड रिकॉर्ड, ये दोनों जो डॉक्यूमेंट है वो मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है, यानी हमें इन्हें ज़रूर से ज़रूर अपलोड करना है। इसके बाद हम सोइंग सर्टिफिकेट यानी कि बोनी का प्रमाण पत्र है और एफिडेविट जो भी अपलोड करना चाहते हैं वो हम अपलोड कर सकते हैं। फाइल साइज़ दो एम बी से कम होनी चाहिए, जिसे हम P D F, P N G, J P G में अपलोड कर सकते हैं। और अभी हमें लगता है कि कोई डिटेल है जो हमें करेक्ट करनी चाहिए या हमने गलत भर दी है, तो हम बैक टू फार्मर डिटेल में जाकर उस डिटेल को करेक्ट कर सकते हैं। एक बार फिर से हम सारी डिटेल को देख लेंगे, उसका प्रीव्यू देख लेंगे। अगर सारा जो भी हमने डाटा फिल किया हुआ है वो करेक्ट है तो हम सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हमें भुगतान की प्रक्रिया करनी होगी, जिसके लिए हमें मेक पेमेंट बटन पर क्लिक करना होगा। इसके बाद हम अपने CSC ई वॉलेट और वॉलेट पिन का यूज़ करते हुए किसान के प्रीमियम का पेमेंट कर सकेंगे। अगर हम किसी वजह से इस प्रीमियम का पेमेंट नहीं कर पा रहे हैं तो हम बाद में अनपेड एप्लीकेशन में जाकर इस प्रीमियम का पेमेंट कर सकते हैं।
अगर किसी तरह से आवेदन रिवर्टेड हो गया है तो हम रिवर्टेड एप्लीकेशन में से देखकर अगर कोई अन्य दस्तावेज़ हमें अपलोड करना है तो हम इसे कर सकते हैं। हम इंश्योरेंस के प्रीमियम और एप्लीकेशन के स्टेटस के बारे में कैसे चेक करना है उसके बारे में जानेंगे। अगर हमें इंश्योरेंस से पहले प्रीमियम का अमाउंट जानना है तो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। सबसे पहले हमें P M F B Y dot G O V dot I N पर लॉग ऑन करना है और इंश्योरेंस premium calculator पर क्लिक करना है। जिसके बाद इंश्योरेंस premium calculator ओपन हो जाता है। हमें अपने क्रॉप की डिटेल इसमें फिल करनी होती है, जैसे कि सीजन, ईयर, किस स्कीम के तहत हम इंश्योरेंस करना चाहते हैं, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और क्रॉप, कितने एरिया में वह फसल है जिसका हम इंश्योरेंस करना चाहते हैं। इंटर करने के बाद हमें कैलकुलेट करना है, जिसके बाद से हमें किसान द्वारा और सरकार द्वारा वहन किया जाने वाला प्रीमियम अमाउंट दिख जाता है, साथ ही सम इंश्योर्ड वैल्यू दिख जाती है। इसकी मदद से हम आसानी से अपने किसानों को बीमा में लगने वाली प्रीमियम राशि के बारे में बता सकते हैं। इसी वेबसाइट के होम पेज पर जाने पर हमें एप्लीकेशन स्टेटस वाला आइकॉन मिलता है, जिस पे हमें क्लिक करना है और अपने आवेदन की जांच की स्थिति हम इसके माध्यम से कर सकते हैं। इसके लिए हमारे आवेदन पर दिया गया जो रिसिप्ट नंबर है उसे हमें इंटर करना है। उसके बाद हमें कैप्चा कोड इंटर करना है और चेक स्टेटस पर क्लिक करना है, जिसके बाद हमें हमारे एप्लीकेशन का स्टेटस दिख जाता है। इसके अलावा इस योजना से संबंधित कुछ अनिवार्य सूचना भी हमें हमारे CSC केंद्र पर प्रदर्शित की जानी चाहिए, जैसे कि इस क्षेत्र के लिए अधिसूचित फसलों के नाम, उसका प्रीमियम अमाउंट, कौन सी एजेंसी बीमा कर रही है, उस बीमा के लिए लास्ट डेट और कौन-कौन से दस्तावेज़ लगने हैं, ये सभी स्थानीय भाषा में प्रदर्शित किए जाने चाहिए। साथ ही नामांकन के लिए किसानों से कोई भी अतिरिक्त शुल्क नहीं लिया जाना चाहिए। फसल बीमा के लिए किसान CSC केंद्र, बैंक, बीमा एजेंट्स, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना पोर्टल और फसल बीमा ऐप पर भी ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। साथ ही इसके क्लेम के लिए सूचना शिकायत के लिए बीमा कंपनी के टोल फ्री नंबर, बीमा कंपनियों के ब्लॉक तथा जिला स्तरीय कार्यालय तथा बीमा कंपनियों के फील्ड रिप्रेजेंटेटिव से संपर्क कर सकते हैं। आगे की स्लाइड में हम देखेंगे कि बीमा का आवेदन करते समय वीएलई से जनरली कौन सी गलतियां होती हैं और उसका क्या नतीजा होता है, साथ ही इन गलतियों को हम किस तरह से दूर कर सकते हैं।
CSC केंद्र के माध्यम से जो भी इंश्योरेंस हो रहे हैं उनकी क्वालिटी ठीक तरह से हो, वो फॉर्म रिजेक्ट ना हो, उसकी गुणवत्ता की जांच करने के लिए ये कुछ सूची दी हुई है, जिसका ठीक तरह से अध्ययन करने के बाद आप आसानी से क्रॉप इंश्योरेंस कर पाएंगे। दोस्तों, आशा करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी से आप आसानी से क्रॉप इंश्योरेंस कर पाएंगे। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं फिर मिलता हूँ किसी नए टॉपिक के साथ। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।